नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। DM SP को अब हर महीने देना होगा क्राइम की रिपोर्ट। 3000 से अधिक पदों पर AYUSH डॉक्टरों की जल्द होगी नियमित बहाली। बाहुबली विधायक AnantSingh पर लगा एक नया आरोप। Bihar में Ganga दिखा रही है अपना रौद्र रूप। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के लिए इन जिलों को किया अलर्ट। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। अक्टूबर में शुरू होगा विक्रमशिला पुल के समानांतर 4 लेन पुल निर्माण का काम। सूबे के भागलपुर में Ganga नदी पर बने विक्रमशिला सेतु के समानांतर 4 लेन पुल के निर्माण कार्य शुरू होने में अब सितंबर बीतने तक का वक्त है। इस साल अक्टूबर से काम शुरू हो जाएगा और 4 सालों में बनकर तैयार हो जाएगा। इस बात की जानकारी बीते दिन राज्यसभा में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने दी है। दरअसल Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम सह राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के सवाल पूछे जाने पर केंद्रीय मंत्री ने यह जानकारी दी है। साथ ही यह भी बताया गया कि वाराणसी औरंगाबाद के 6 लेन सड़क निर्माण का काम साल 2023 में पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसका 60% काम पूरा हो चुका है, जिसके बाद अब रुके हुए काम को फिर से शुरू किया जाएगा। IPRD Bihar ने ट्वीट कर याद दिलाई सिंगल यूज प्लास्टिक बैन होने की बात। Bihar में 14 दिसंबर की आधी रात से सिंगल यूज प्लास्टिक की खरीद बिक्री करना भारी पड़ सकता है और 15 दिसंबर 2021 से सिंगल यूज होने वाले प्लास्टिक के मैन्युफैक्चरिंग और परिवहन समेत सभी चीजों पर रोक लगा दी जाएगी। इस संदर्भ में बीते दिन एक बार फिर IPRD Bihar ने ट्वीट कर कहा कि 14 दिसंबर 2021 की मध्य रात्रि के बाद सिंगल यूज वाले प्लास्टिक और थर्मोकॉल से बने cup, plate, glass, plastic banner, झंडा, सजावट की सामग्री, पानी के पाउच और पैकेट्स के मैन्युफैक्चरिंग, आयात, भंडारण, परिवहन, वितरण और बिक्री करने पर अधिकतम 5 साल की सजा या फिर 1 लाख तक का जुर्माना या फिर दोनों सजा एक साथ मिल सकती है। 3000 से अधिक AYUSH डॉक्टरों की जल्द होगी नियमित बहाली। राज्य में बड़ी संख्या में आयुर्वेद, होम्योपैथ समेत AYUSH की दूसरी विधा में डिग्री लेने वाले युवाओं के लिए नियमित रूप से बहाल होने का मौका आ रहा है। राज्य में जल्द ही 3000 से अधिक AYUSH डॉक्टरों की नियमित नियुक्ति होगी। इसके लिए 3270 AYUSH चिकित्सकों के पदों पर बहाली होनी है। यह बहाली तकनीकी सेवा आयोग के स्तर पर होनी है। इसके लिए प्रक्रिया अंतिम चरण में चल रही है। बताते चले कि इसके तहत AYUSH मेडिकल अफसर के 1502 पद, AYUSH फिजिशियन आयुर्वेद के 126 व होम्योपैथिक चिकित्सा पदाधिकारी के 894 पद है। इनके अलावा AYUSH फिजिशियन होम्योपैथिक के 76 पद, यूनानी चिकित्सा पदाधिकारी के 622 पद और फिजिशियन यूनानी के 50 पद पर बहाली होगी। Bihar में कोरोना के एक्टिव मामले हुए 300 के नीचे। राज्य में काफी दिनों के बाद राहत भरी खबर आई है। कोरोना की दूसरी लहर के बैकफुट पर जाने के साथ ही अब सूबे में वर्तमान में 285 मरीज कोरोना से संक्रमित है। तो वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे के दौरान आए स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े के मुताबिक 21 जिलों में एक भी कोरोना के मरीज नहीं मिले हैं। आंकड़ों के मुताबिक इस दौरान राज्य भर से 43 नए मामले सामने आए, जबकि 67 मरीज रिकवर हुए हैं। वहीं इस दौरान लगातार 8वें दिन भी किसी मरीज की जान कोरोना से नहीं गई है, जो कि एक पॉजिटिव खबर है। इसके अलावा राज्य में टीकाकरण का काम भी जोरों शोरों से चल रहा है, ताकि संभावित तीसरी लहर में जान माल के नुकसान को कम किया जा सके।
Bihar से बाहर कोरोना से जंग हारने वाले के आश्रितों को भी मिलेगा मुआवजा। बिहार के मुखिया नीतीश कुमार ने बीते दिन जनता दरबार में एक बड़ा ऐलान किया है, जिससे बिहार से बाहर कोरोना का इलाज करवाने के दौरान जिंदगी की जंग हारने वाले लोगों के परिजन को थोड़ी आर्थिक मदद मिल जाएगी। दरअसल बीते दिन जनता के दरबार में एक व्यक्ति ने सीएम से शिकायत किया कि उनकी पत्नी को कोरोना होने के बाद उसे दिल्ली में इलाज के लिए ले जाया गया, जहां उसकी मौत हो गई। जिसके बाद मुआवजे के लिए आवेदन करने पर उन्हें बताया गया कि बिहार से बाहर हुई मौत पर मुआवजे का प्रावधान नहीं है। यह सुनते ही मुख्यमंत्री ने बिहार की निवासी होने के कारण उसे मुआवजा देने और तत्काल स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को इस संबंध में उचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया। बताते चले कि बिहार में कोरोना से मौत होने पर परिजन को 4 लाख मुआवजा देने का प्रावधान है। दिल्ली एम्स में भर्ती हुए upendra kushwaha. जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष upendra kushwaha बीते दिन अचानक दिल्ली के लिए रवाना होने के बाद दिल्ली के एम्स में भर्ती हो गए। इस बात को लेकर कई अफवाहें उड़ने लगी थी कि upendra kushwaha की तबीयत खराब हो गई है, जिस कारण वे एम्स में भर्ती हुए। हालांकि सभी अफवाहों का खंडन करने के लिए कुशवाहा ने एक ट्वीट कर इस वजह को साफ किया है। upendra kushwaha ने लिखा कि कल से ही वे दिल्ली एम्स में अपने स्वास्थ्य से संबंधित नियमित जांच के लिए भर्ती है। इस ट्वीट के साथ ही उन्होंने एक तस्वीर भी जोड़ी है, जिसमें वे अस्पताल के एक वार्ड में मास्क लगाए हुए लेटे नजर आ रहे हैं। DM SP को हर महीने देना होगा क्राइम की रिपोर्ट। बिहार में अब सभी जिलों के डीएम और एसपी को हर महीने की क्राइम रिपोर्ट को गृह विभाग को सौंपना होगा। इसके तहत एक महीने में जिले में जितने भी आपराधिक कांड, लंबित कांड और निष्पादित होने वाले मामले होंगे, उनकी एक रिपोर्ट गृह विभाग को देनी होगी। दरअसल अभियोजन निदेशालय और पुलिस मुख्यालय के द्वारा दिए गए आंकड़ों में काफी भिन्नता पाई गई है। साथ ही जिले में कुल लंबित और निष्पादित मामलों का सही आंकड़ा उपलब्ध नहीं हो पा रहा था, जिसे लेकर यह फैसला लिया गया है। फैसले के मुताबिक अब महीने के पहले दिन लंबित व निष्पादित कांड की जानकारी देनी होगी, जबकि अंतिम दिन उनकी जानकारी और सजा विवरणी की रिपोर्ट देनी होगी। इस रिपोर्ट को गृह विभाग द्वारा तैयार किए गए 20 पेज के फॉर्मेट में भेजना होगा। Madhubani में फर्जी सरकारी बहाली करने वाला गिरोह हुआ गिरफ्तार। बीते दिन Madhubani में स्टेशन के पास के एक होटल से फर्जी तरीके से प्रखंड आरटीपीएस काउंटर में डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली के नाम पर ठगी करने वाले 9 लोगों को गिरफ्तार किया गया। ये लोग लुसवेट इंफ्राटेक प्राइवेट लिमिटेड की ओर से फर्जी बहाली कर रहे थे। जानकारी के मुताबिक one nation one ration card make in India योजना के अंतर्गत डिजिटल कार्ड बनाने के लिए आरटीपीएस काउंटर पर फर्जी बहाली करने का काम इस होटल में हो रहा था, जिसके बाद छापेमारी करके संलिप्त 9 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। इनके पास से 77 रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी बरामद किए गए, जिसके साथ अभ्यर्थी के शैक्षणिक प्रमाण पत्र, कंप्यूटर प्रमाण पत्र, बैंक खाता, आधार और पैन कार्ड की फोटोकॉपी अटैच थी। बिहार में Ganga दिखा रही है अपना रौद्र रूप। सूबे में Ganga नदी के बढ़ते जलस्तर ने प्रशासन की नींद उड़ा दी है। Ganga नदी में उफान तेज हो गया है, जिस कारण इसके किनारे बसे जिलों में अब पानी शहर गांव की ओर बढ़ने लगा है। बीते दिन सोमवार को राजधानी पटना की दीघा घाट और गांधी घाट में जलस्तर पहले से ज्यादा बढ़ गया और शहर की ओर बढ़ने लगा। तो वहीं गुलबी घाट में विद्युत शवदाह गृह के सामने Ganga का पानी पहुंच चुका है। पटना के लगभग सभी घाटों में बीते 24 घंटे में ही जल का स्तर खतरे के निशान से ऊपर बह रहा है। तो वहीं पुनपुन और फल्गु नदी से दियारे के लोग परेशान हो रहे हैं। बाढ़ के खतरे को लेकर पटना के डीएम ने सभी को अलर्ट कर दिया है और दियारे में खास व्यवस्था की जा रही है। कपिल सिब्बल की डिनर पार्टी में RJD समेत 17 विपक्षी दलों को लगा जमावड़ा। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता के आवास पर आयोजित उनके जन्मदिन पार्टी से Bihar समेत देश की राजनीतिक गलियारे में सुगबुगाहट तेज हो गई। दरअसल कपिल सिब्बल के डिनर पार्टी में RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव समेत 17 विपक्षी दलों के नेता शामिल हुए। सूत्रों के मुताबिक 45 विपक्षी नेता एक साथ मौजूद थे। इनमें Congress, TMC, NCP, TDP, RJD, TRS, BJD, YSR Congress, Akali Dal, DMK, Shiv Sena, Sapa, CPM, CPI, AAP, National Conference और आरएलडी जैसे दल शामिल थे। वहीं इस दौरान राहुल गांधी का नजर न आना भी कई तरह के सवाल खड़ा कर रहा था। इस दौरान राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी दिखे। बाहुबली विधायक अनंत सिंह पर लगा एक नया आरोप। बाहुबली नेता व मोकामा से राजद विधायक अनंत सिंह बेऊर जेल में सजा काट रहे हैं, लेकिन अब उनकी मुश्किलें और भी बढ़ सकती है। अनंत सिंह के ऊपर एक युवक ने गोलीबारी की साजिश रचने का केस दर्ज किया है। इस मामले में पुलिस ने विधायक अनंत सिंह समेत 14 लोगों के खिलाफ केस भी दर्ज कर लिया है। बताते चले कि यह मामला बकमा गांव के इलाके का बताया जा रहा है, जहां 2 दिन पहले एक युवक को अपराधियों ने लगभग 16 गोलियां मारी। बाद में इलाज के लिए उसे पटना लाया गया। इस मामले में पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। आरोप लगाने वाला युवक भी आपराधिक बैकग्राउंड से बताया जा रहा है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के लिए इन जिलों को किया अलर्ट। Bihar में मानसून प्रभावी होने के बाद से एक बार फिर बारिश की स्थिति लगातार बनी हुई है। इस बीच अगले 24 घंटे के लिए मौसम विभाग की तरफ से राज्य के 10 जिलों में अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, जहानाबाद, औरंगाबाद, गया, सीतामढ़ी, किशनगंज, भभुआ, रोहतास और अररिया जिलों को अलर्ट किया गया है, जहां आज भारी बारिश के साथ ही वज्रपात होने की संभावना जताई गई है। आईएमडी पटना ने बताया है कि मानसून की ट्रफ रेखा अभी डेहरी से होकर गुजर रही है और यह उत्तर मध्य, उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व Bihar के जिलों में खासतौर पर सक्रिय रहेगा। सुशील मोदी ने जगदानंद सिंह को राजद छोड़ने की दी सलाह। RJD के वरिष्ठ नेता जगदानंद सिंह को उनके ही पार्टी के विधायक और पार्टी सुप्रीमो के बेटे तेज प्रताप यादव ने हिटलर का दर्जा देने के बाद से ही कई बयान आ रहे हैं। इस बीच भाजपा नेता और सांसद सुशील मोदी ने उन्हें राजद छोड़ने की नसीहत दे डाली है। सुशील मोदी ने कहा कि RJD में प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह का लगातार अपमान हो रहा है, जिससे पता चलता है कि राजद में वरिष्ठ नेता के लिए कोई सम्मान नहीं है। उन्होंने कहा कि जगदानंद सिंह के अंदर स्वाभिमान बचा है तो उन्हें अपना रास्ता अलग कर लेना चाहिए। आईपीएल 2021 के बचे मैच में दर्शकों की हो सकती है एंट्री। आईपीएल 2021 के बाकी बचे मैच संयुक्त अरब अमीरात में अगले महीने से खेले जाने वाले हैं, जिसके लिए जल्द ही आईपीएल की टीमें भी यूएई रवाना होंगी। इस बीच क्रिकेट फैंस के लिए एक खुशखबरी सामने आई है, जिसमें कहा गया है कि स्टेडियम में फैंस को एंट्री मिल सकती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक बीसीसीआई फैंस को स्टेडियम में जाने की अनुमति देना चाहती है, लेकिन शर्त ये होगी कि सिर्फ ऊपर के टीयर पर ही प्रशंसकों को बैठने की अनुमति मिले, क्योंकि इसमें खिलाड़ियों, सपोर्ट्स स्टाफ और आईपीएल से जुड़े हितधारकों का किसी भी तरह का कोई संपर्क ना हो। ऐसे में स्टेडियम में फैंस की एंट्री को लेकर कुछ फैसला लिया जा सकता है। यूपी में नए तरीके से फूलन देवी कार्ड खेलेंगे मुकेश सहनी। विकासशील इंसान पार्टी सुप्रीमो सह बिहार सरकार में पशु एवं मत्स्य पालन मंत्री मुकेश सहनी यूपी विधानसभा चुनाव में फूलन देवी कार्ड खेलना चाहते हैं। यूपी पुलिस द्वारा रोक लगाने के बाद भी अब सहनी यूपी में घर घर तक पूर्व सांसद फूलन देवी की विचारधारा को पहुंचाने की सोच रहे हैं। इस बात का ऐलान आज उन्होंने फूलन देवी की जयंती मनाते हुए किया। इसके अलावा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश में फूलन देवी की 50,000 मूर्तियां, 10 लाख कैलेंडर और 5 लाख लॉकेट को अगले 100 दिनों में वे चरणबद्ध तरीके से घर घर तक पहुंचाएंगे। इसके लिए आम लोग पार्टी की वेबसाइट से फ्री ऑर्डर भी कर सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने यूपी चुनाव में 165 सीटों पर लड़ने का फैसला किया है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार बिहार में 15 दिसंबर से सिंगल यूज प्लास्टिक को पूरी तरह से बैन करने का फैसला सही है या फिर नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और बिहार से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।